Kindly subscribe the channel and hit the bell icon to get regular updates. Thank you.
Hello students, online moral science class Shivam convent school में आपका स्वागत है। आज हम चैप्टर सेकंड जो करेगा सो भरेगा पाठ का अध्ययन करेंगे। जो करेगा सो भरेगा अर्थात जो जैसा करेगा उसे वैसा ही फल प्राप्त होगा। तो आइए पाठ का अध्ययन आरंभ करते हैं। लोहिया नगर में एक छोटी सी पाठशाला थी। वहाँ एक मास्टर जी बच्चों को बड़े प्यार और लगन से पढ़ाते थे। मास्टर जी बड़े ही कर्तव्यनिष्ठ तथा धार्मिक विचारों के व्यक्ति थे। सभी बच्चों को अपने बच्चों की तरह प्यार करते थे। मास्टर जी का एक लड़का था जो चौथी कक्षा में उसी पाठशाला में पढ़ता था। उसका नाम शिशिर था। शिशिर भी पिता की भांति अर्थात उन्हीं की तरह बुद्धिमान तथा पढ़ने में होशियार था। वह कक्षा में सब बच्चों से आगे रहता था। उसी की कक्षा में गांव के धनी जमींदार का लड़का पढ़ता था। उसका नाम अमित था। धनी पिता का पुत्र अत्यधिक लाड़ अर्थात प्यार से पला था। उसका मन पढ़ने में बहुत कम लगता था, लेकिन उसका धनी पिता चाहता था कि उसका लड़का एक साधारण अध्यापक के लड़के के स्थान पर कक्षा में सबसे आगे रहे। उसने कई बार मास्टर जी से कहा, मास्टर जी मेरे लड़के को ध्यान से पढ़ाया करो। मास्टर जी ने बड़ी लगन से अमित को पढ़ाया, लेकिन अमित का मन पढ़ने में नहीं लगता था, अतः वह पीछे ही रहा। धनी आदमी को इस बात से बड़ा क्रोध आया। वह मास्टर जी से द्वेष करने लगा अर्थात ईर्ष्या करने लगा। उनसे बदला लेने का विचार कर उसने एक योजना बनाई। अब हम पाठ के शेष भाग का अध्ययन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। धन्यवाद। Hello students, online moral science class Shivam convent school में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने पाठ के आधे भाग का अध्ययन किया था। अब हम पाठ के शेष भाग का अध्ययन आरंभ करते हैं। मास्टर जी का लड़का शिशिर सवेरे दूध लेने डेयरी पर जाया करता था। धनी आदमी ने मास्टर जी के लड़के को मारने के लिए गुंडे को नियुक्त कर दिया। जब मास्टर जी का लड़का शिशिर दूध लेने गया तो रास्ते में धनी आदमी का लड़का अमित कुछ मित्रों के साथ खेल रहा था, जिसमें वह बार बार हार रहा था। मास्टर जी का लड़का शिशिर भी खेल देखने के लिए खड़ा हो गया। थोड़ी देर देखने के बाद वह धनी लड़के अमित के स्थान पर खेलने लगा और जीत गया।
उसे जीतता हुआ देखकर अमित उसे अपने स्थान पर खेलने के लिए कहकर आप दूध लेने डेयरी पर चला गया। जब वो दूध लेने गया तो पहले से ही तैयार खड़े व्यक्ति ने उसे मास्टर जी का लड़का शिशिर समझकर उसका काम तमाम कर दिया। काफ़ी देर खेलने के बाद शिशिर अपने मित्र अमित को ढूँढने दूध की डेयरी पर गया। वहाँ भी उसे ना पाकर वह अपने मित्र अमित के घर उसे ढूँढने गया। वहाँ जाकर उसने सारी बात बताई तो अमित के पिता को अपनी करनी पर बहुत पछतावा हुआ, लेकिन अब क्या हो सकता था। बच्चों, बुरे काम का सदा बुरा परिणाम होता है। कभी किसी का बुरा ना विचारो। किसी दिन तुमने काम नहीं किया और स्कूल में मास्टर जी के पूछने पर तुम चुपचाप बैठे रहे, लेकिन तुम्हारे साथी ने मास्टर जी को सच बात बता दी कि तुमने काम नहीं किया है, जिस कारण तुम्हें सजा मिली। तुम तुरंत अपने साथी से बदला लेने की योजना बनाने लगते हो। क्या यह ठीक है? बिल्कुल नहीं। शिक्षा। बच्चों, भगवान ने तुम्हें अच्छी काम करने के लिए हाथ, अच्छी बातें सुनने के लिए कान, अच्छी चीज़ें देखने के लिए आँखें दी हैं। मनुष्य को केवल अपनी भलाई ही नहीं, बल्कि दूसरों की भलाई की बातें भी सोचनी चाहिए। औरों का बुरा चाहने का परिणाम सदा बुरा होता है। अब आप सभी पाठ का भली भांति अध्ययन करें। धन्यवाद।